Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही हार्डी प्लांट की। अगर आप बिगनर हैं फ्रेंड्स तो इस प्लांट को ज़रूर लगाइए, बहुत ही हार्ड प्लांट है। आप इसको अपने गार्डन में अगर लगाएंगे तो कुछ भी आपको मेंटेनेंस करने की ज़रूरत नहीं है, केयर करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है और ये डेविल बैकबोन और इसको padilanthus भी कहते हैं। इसको घर में अगर आप लगाएंगे अपने बालकनी में तो एक बार लगा करके आप छोड़ दें फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है इसकी। आप इसको छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं और बड़े पॉट में भी आप इसको लगा सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी घना होता है फ्रेंड्स, नीचे से भी इसमें प्लांट निकलते हैं और ऊपर से आप अगर प्रूनिंग करेंगे तो बहुत ही जल्दी बुशी प्लांट हो जाता है। और जो भी नीचे स्टेम गली सड़ी हैं फ्रेंड्स उनको निकालते रहिए, क्योंकि नहीं तो फंगस भी लग सकती है प्लांट में। तो इससे बचा के रखना है कि जो नीचे सूखी पत्तियां, सड़ी पत्तियां हैं और स्टेम वगैरह जो कभी-कभी ख़राब हो जाती है, क्योंकि पानी का इसमें बहुत ही ख्याल रखना होता है। पानी इसके लिए ज़्यादा नहीं देना है आपको। और ये मेरा प्लास्टिक के पॉट में है तो अगर मैं पानी ज़्यादा डालूँगी तो ये रूट्स ख़राब हो सकती हैं, इसलिए पानी बहुत कम डालना है, चेक करके डालना है इसमें पानी। और इसको सनलाइट में ही रखना है फ्रेंड्स, ये सनलाइट का ही प्लांट है। शेड में रखेंगे तो फ्रेंड्स फिर ग्रीन पत्तियां होंगी, अगर आप इसको ऐसे धूप में रखेंगे तो ये देखिए फ्रेंड्स मेरी पत्तियां बहुत ही, ये वेरीगेटेड वाला है फ्रेंड्स, ये दो तरह का होता है, ग्रीन और एक ये वेरीगेटेड। ये वेरीगेटेड है और इसमें बहुत ही अच्छी पत्तियां, ये ग्रीन, ग्रीन पत्तियों के ऊपर पिंक पिंक शेड बनती है फ्रेंड्स। बहुत ही सुंदर प्लांट है, आप इसको जरूर लगाइए। मल्टीप्लाई करना इसको बहुत ईजी है, आप नीचे से बेबी प्लांट निकाल कर भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं और ये कटिंग से तो बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाता है। आप इसकी दो इंच से लेके चार पाँच इंच तक की कटिंग ग्रो कर सकते हैं, बहुत इजी टू ग्रो है। और ये देखिए ये सारी मैंने कटिंग से ही ग्रो किए हुआ है, ये देखिए। और ये मैं कहीं से फ्रेंड्स कटिंग से ही लाई थी और उसी से मैंने इतने सारे प्लांट बना लिए हैं। मल्टीप्लाई करना इसको बहुत ही इजी है। तो इसको फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र, फर्टिलाइज़र भी इसको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आप साल में दो तीन बार ही इसको फर्टिलाइज़र दीजिए। और क्या फर्टिलाइज़र देती हूँ मैं आपके साथ शेयर करूँगी आगे। आप इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं दीजिए फ्रेंड्स, बस आप इसको गुड़ाई करते रहिए और पानी का ध्यान रखिए, बस इसका यही है मेन। और इसको थोड़ा सनलाइट में रखिए आप। और ये विंटर में भी ग्रो करता है, सारी पत्तियां नहीं गिरती हैं इसकी, और बस स्लो इसकी ग्रोथ हो जाती है। डोरमेंसी में पूरी तरह नहीं जाता है, हाँ थोड़ी थोड़ी इसकी ग्रोथ होती रहती है। ये देखिए सोइल आपको ऐसी रखनी है कि आप मुट्ठी बांधें और ये ऐसे भुरभुरी होकर के गिर जाए, ऐसी वेल ड्रेन सोइल रखिए इसकी, क्योंकि हम पानी दें इसमें और पानी इसमें नीचे। अगर आपके पास चिकनी मिट्टी है तो उसमें सैंड ज़रूर मिलाइए, सैंड मिलाना बहुत ज़रूरी है। और थोड़ी सी आप नीम खली भी मिला सकते हैं, उसी से ये प्लांट आपका ग्रो करता रहेगा। तो और इसको इस प्लांट को फ्रेंड्स रूट बाउंड होना बहुत पसंद है। इसका बहुत जल्दी से ही पॉट भर जाता है और इसको रूट बाउंड रहकर ही बहुत ग्रोथ करता है। ये अच्छी तरह से पूरा पॉट भर जाता है पत्तियों से, अगर आप इसकी कटिंग करते रहेंगे, प्रून करते रहेंगे इसको। तो ये देखिए, ये है मेरा फर्टिलाइज़र जो मैं यूज़ करती रहती हूँ। साल में दो तीन बार ही देती हूँ बस। ये वर्मी कंपोस्ट है, थोड़ी मैंने इसमें नीम खली मिलाई है। नीम खली इसलिए मिलाई है क्योंकि फंगस ना लगे हमारे प्लांट में। तो ऐसे लेकर के आप दो मुट्ठी एक बड़े पॉट में डाल सकते हैं। मेरा यह बड़ा पॉट है, बारह इंच का पॉट है और इसमें मैं दो मुट्ठी डालूँगी फ्रेंड्स इसकी। इसके लिए सफिशिएंट है, काफ़ी छः महीने के लिए इसका, इससे काम चल जाएगा। बस आप इससे ज़्यादा फर्टिलाइज़र इसको मत दीजिए और आप इसको सनलाइट में रखिए बस। और इतनी कटिंग लेकर के आप इसको ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने कटिंग ली है और इसमें से फ्रेंड्स वाइट वाइट ये दूध जैसा निकलता है सैप। और ये ये थोड़ा सा अगर स्किन पे लग जाए तो थोड़ा इरिटेट्स इरिटेटिंग सा होता है। अगर आपके घर में फ्रेंड छोटे बच्चे हैं या फिर पेट हैं आपके पास तो इसको अपने पेट्स को इसको खाने मत दीजिए क्योंकि ये टॉक्सिक है। तो आप अपने पेट को बचा कर रखिए इससे और बच्चों को भी इससे बचा कर रखिए क्योंकि इसका ये दूध जो सैप होता है ये थोड़ा नुकसानदायक है। और कटिंग लगानी है, वैसे आप इसको रख भी सकते हैं बीस पच्चीस मिनट के लिए, तब ये सैप सूख जाए तब लगाइए। लेकिन मैं ज़्यादातर ऐसे करती हूँ फ्रेंड्स, ऐसे ही कट करके मैं इसी में ही लगा देती हूँ। अगर अलग पॉट में लगाना है आपको तो नई मिट्टी में लगाइए, बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाता है। मेरा इसमें भी ग्रो होता है, ये सारे मैंने कटिंग निकाल निकाल के ही नीचे में लगाती जाती हूँ और ये ग्रो हो जाता है। तो बहुत ही हार्डी प्लांट है। अगर आप न्यू बिगनर हैं, आपके पास टाइम नहीं है प्लांट की केयर करने के लिए, तो ये दो तीन प्लांट हैं जो कि ज़रूर आपको लगाने चाहिए। उसमें बोगनवेलिया है और ये है सुदर्शन, मैं अभी वीडियो आपको दी है फ्रेंड्स, वो भी प्लांट बहुत ही जल्दी ग्रो होता है और हार्डी प्लांट है। तो मनी प्लांट है, कई प्लांट हैं जो कि आप लगा कर छोड़ दीजिए, कोई भी ज़्यादा मेहनत आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो thank you friends, ये थी मेरी आज की वीडियो, लाइक ज़रूर कीजिए।